अब आपका polynomial R S Agarwal exercise two C का देखेंगे और इस क्वेश्चन में आपको फर्स्ट नंबर ये दे रखा है यहाँ पे कि if one zero of the polynomial x square minus four x plus one is two plus root three तो राइट द अदर जीरोज। ठीक है, तो इसको दो तरह से बना सकते हो। एक तो आपको इसका आंसर ऐसे याद रख लेना, जब कभी भी किसी रूट्स का जीरो यानी जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसका रूट्स का जीरो अगर आपका इरेशनल नंबर में दे रखा है तो इरेशनल नंबर में यहाँ पर देखो अगर प्लस का दे रखा है ना यहाँ पर, तो आपका इसका दूसरा जीरो जो होगा आपका कंफर्म क्या होगा, यही चीज़ रहेगा, बस आपका माइनस में लग जाएगा आंसर, कंफर्म आपका यही रहने वाला है। ठीक है, यहाँ पर जो कुछ भी रहे वो सेम टू सेम लिख लेना है आपको। अगर प्लस रहेगा तो माइनस लेना है, माइनस रहेगा तो आपको प्लस लेना है, और आंसर आपका इरेशनल नंबर में ही होता है। क्लियर बात इतना है। यहाँ पर देखेंगे आप कि सम ऑफ जीरोज क्या होता है इसका, सम ऑफ जीरोज यानी अल्फा प्लस बीटा होगा। अगर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसमें तो जो दो जीरोज होते हैं, एक अल्फा और दूसरा आपका बीटा, जो कि माइनस का बी बटे ए के बराबर होता है। और यहाँ पे हमारे पास जो polynomial दे रखा है जिसे हम लोग पी एक्स के इक्वल टू मान रहे हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस में फोर एक्स प्लस का वन दे रखा है। और इसका जनरल फॉर्मेट सपोज हम लोग यहाँ पर जी एक्स लेके चल रहे हैं तो ये आपका ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स, एक्स, बी एक्स और प्लस में सी के बराबर होता है। तो यहाँ पर ए बी सी का वैल्यू निकाल के देखोगे आप तो ए का मान वन, बी का मान माइनस का फोर एंड सी का मान वन हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग कि एक जीरो जो आपका है अल्फ़ा, तो उसके लिए हम लोग मान लिए कि भाई मैं टू प्लस रूट तीन यही आपका आंसर आया है, तो ले लेते हैं यहाँ पर टू प्लस में रूट तीन अल्फ़ा, और बीटा का पता नहीं तो बीटा का बीटा रहने देते हैं। माइनस का बी बटे ए का मतलब क्या होगा, माइनस का माइनस लगा हुआ रहेगा और बी का मान क्या है, निगेटिव का फोर, बाई में आपका वन का वन रहेगा। जब इसको सॉल्व करोगे आप तो ये आपका two plus root three plus में बीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, ये माइनस माइनस प्लस का फोर हो जाएगा। अब इसको उस तरफ घटाइएगा तो बीटा के लिए क्या होगा, beta equal to four minus का टू और माइनस का रूट थ्री। तो बीटा को सॉल्व करेंगे हम लोग तो फोर में से टू गया आपका टू रहेगा और माइनस का रूट थ्री रहेगा। ठीक है, तो आप देख रहे होगे मैंने जो आंसर बताया था आपका two minus root three same to same pattern में आ गया ना। एक और तरीका हम लोग यहाँ पर अप्लाई करके समझने की कोशिश करेंगे इसका आंसर को, कि एक लिखेंगे हम लोग प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। देखते हैं इसमें क्या आता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, ये आपका सेकेंड मेथड है, है ना। हम लोग क्या करें, सेकेंड मेथड अप्लाई करके बना रहे हैं इसको। ठीक है, सेकेंड मेथड अप्लाई करते हैं। ये होता है आपका किसके बराबर, तो ये होता है आपका सी बटे ए के बराबर होता है। ओके, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो में अल्फा इंटू बीटा करेंगे, अल्फा इंटू बीटा के लिए यूज करना है हमें। तो अल्फा का वैल्यू तो दे रखा है आपका टू प्लस में रूट थ्री है कि नहीं, और बीटा का बीटा रहेगा यहाँ पर इंटू में। तो सी बटा ए के लिए क्या है, सी का मान आपका वन और ए के लिए भी आपका वन है। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो बीटा इक्वल टू क्या होगा आपका, वन बाई में टू प्लस में रूट थ्री हो जाएगा ना, वन बाई में टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा। ये टू प्लस रूट थ्री जो नीचे आपका आ जाएगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के थ्रू।
अब इसको आपको क्या करना है, रेशनलाइजेशन कर लीजिए। जैसे रेशनलाइजेशन कीजिएगा यहाँ पर तो गुना में दो माइनस में रूट थ्री और दो माइनस में रूट थ्री ये करना पड़ेगा। तो ऊपर पार्ट सेम टू सेम रहेगा, नीचे वाला पार्ट में ए प्लस बी और ए माइनस बी के टर्म में है, तो ए स्क्वायर और माइनस में रूट थ्री का स्क्वायर, तो ले दे के ऊपर आपका आएगा टू माइनस रूट थ्री, नीचे आपका four minus one, sorry four minus में थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है, तो आपका टू माइनस में रूट थ्री है, डिवाइड में आपका वन, उनको मैं नहीं लिख रहा हूँ। तो देखो इसमें भी क्या आ गया आपका टू माइनस रूट थ्री का रूट थ्री ही आया। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हो। और इस चीज़ का एमसीक्यू में अगर क्वेश्चन पूछता है तो सिंपली आंसर कर देना, जो भी यहाँ पर रहेगा बस उसका साइन चेंज करके लिख देना आंसर, हंड्रेड परसेंट आपका सही हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं।